हेलो दोस्तों, PCM EDUCATIONCENTRE पर आप सबका स्वागत है। चलिए हम लोग लाइव हैं और सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ हम लोग देखने वाले हैं Chemistry के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट Objective Question है क्लास ट्वेल्थ के लिए, उसको देखने वाले हैं। और ये बोर्ड एग्जाम 2023 के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है। इसमें हम लोग पाँच पार्ट पहले डिस्कस कर लिए हैं और ये पार्ट आपका छठा होने वाला है बउआ, तो ये छठा पार्ट है। तो चलो इसमें हम लोग क्वेश्चन शुरू करते हैं। और सबसे पहला जो शुरू कर रहे हैं क्वेश्चन बउआ यहाँ पर ये है आपका सबसे पहला जो क्वेश्चन दिया गया है, इसको थोड़ा देख लीजिए। क्वेश्चन क्या है, आप पहले क्वेश्चन पढ़िए, इसमें क्या आपको दिया गया है। चलिए आपका क्वेश्चन ये है, ये है आपका सबसे पहला क्वेश्चन। आवर्त सारणी के ग्रुप 15 में नाइट्रोजन के अतिरिक्त कौन सा तत्व होता है? Group 15 of periodic table includes nitrogen and, मतलब जो पंद्रहवा वाला ग्रुप है वो इसमें जो 15 वाला ग्रुप है, इस पंद्रह वाले, इस पंद्रहवा ग्रुप में नाइट्रोजन के अलावा और कौन सा तत्व होता है ये आपको बताना है। तो चलिए आपको ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पर ऑक्सीजन है, यहाँ दिया गया ऑक्सीजन है, फास्फोरस है, कार्बन है और आर्गन है। तो आपको ये बताना है कि 15 ग्रुप में नाइट्रोजन के अतिरिक्त और कौन सा तत्व उपस्थित होता है, ये आपको बतानी है इस क्वेश्चन में। तो चलिए जल्दी से इसका आप कमेंट कीजिए कि इसमें कौन सा आंसर रहेगा, नाइट्रोजन के अतिरिक्त और कौन सा तत्व इसमें उपस्थित रहेगा। चलिए अगर आप जानते हैं तो ठीक है, जो कमेंट जिनका जिनका भी बी आंसर आ रहा है सभी लोग सही हो, बी आंसर वाले सभी लोग सही है। इसका आंसर आपका फास्फोरस ही होगा। क्यों? क्योंकि नाइट्रोजन में कौन कौन होता है तो नाइट्रोजन के अतिरिक्त जो ग्रुप 15 है उसमें कौन कौन होता है, नाना, पापा, आंटी, सब बीमारी इस तरह के होता है, इसके ट्रिक है। तो इसमें नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, आर्सेनिक है, एंटीमनी और बिस्मथ होता है। तो चलिए यहाँ पर आपको ये बताना है कि ऑप्शन में कौन सा मिल रहा था, फास्फोरस। नाइट्रोजन के अतिरिक्त जो है आपका इसमें फास्फोरस रहेगा, तो आपका आंसर इसमें बी हो जाएगा। ठीक है बउआ, तो इसमें आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, तो आंसर बी इसमें हो जाएगा फास्फोरस। चलिए जिसका इसका भी आंसर फास्फोरस आया सभी लोग सही है, फास्फोरस वाला सभी लोग सही है। चलो अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख, देखिए क्या है। कहा गया फ्रुक्टोज है ना, फ्रुक्टोज का सूत्र होता है, केमिकल फॉर्मूला, जो फॉर्मूला आपको चाहिए फ्रुक्टोज का फॉर्मूला क्या होता है ये आपको बताना है। सबसे पहले यहाँ जो आपका ऑप्शन दिया गया सी सिक्स एच इलेवन दिया है, ओ सिक्स यहाँ दिया गया है ना, C six H twelve O six दिया गया, C six H twelve O five दिया है, C six H ten O six दिया है। आपको ये बताना है कि फ्रुक्टोज का फॉर्मूला क्या रहेगा, फ्रुक्टोज का केमिकल फॉर्मूला क्या रहेगा, फ्रुक्टोज का सूत्र क्या होता है। चलिए जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए, अगर आप जानते हैं तो जल्दी से आंसर कमेंट कीजिए। ये क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो दोनों क्वेश्चन अभी तक बताए हैं और जो भी क्वेश्चन इस वीडियो में आपको बताएँगे वो मैक्सिमम आपको रिपीटेड क्वेश्चन रहता है, जो एग्जाम में आपको पूछा गया पीछे उस तरह के रिपीटेड क्वेश्चन रहेगा, एग्जाम में कई बार ये सब पूछा गया है।
चलिए फ्रुक्टोज का फॉर्मूला बताना है। चलो बुआ, जिसका इसका आंसर बी आ रहा है सभी लोग सही हो। ग्लूकोज और फ्रुक्टोज सबका फॉर्मूला सेम होता है बुआ, सबका फॉर्मूला जो है सबका सेम रहता है। इसका आंसर जो आपका आ जाएगा C six H twelve O six, है ना। फ्रुक्टोज का फॉर्मूला आपको ग्लूकोज का भी पूछे जा, अगर आपको एग्जाम में ग्लूकोज का भी फॉर्मूला पूछा, पूछा जाता है तभी आपको C six H twelve O six ही लिखना है, ठीक है। तो फ्रुक्टोज का भी फॉर्मूला आपका हो जाएगा सी सिक्स एच ट्वेल्व और ओ सिक्स, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, हाँ ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये कई बार रिपीट भी आपको आपको किया है। चलिए जल्दी से इसको पढ़ लीजिए। पहले क्वेश्चन में क्या कहा गया है, argon present in which group of periodic table. ये बताना है कि आर्गन जो होता है आवर्त सारणी के किस समूह, है ना, किसका, है ना, किस ग्रुप का सदस्य होता है, है ना, किस समूह का सदस्य है, ये आपको बताना है कि आर्गन जो होता है पीरियोडिक टेबल में जो आर्गन आप पढ़े होंगे तो आर्गन जो है किस समूह का सदस्य है ये आपको बताना है। आर्गन ए आर है ना, argon present in which group of periodic table. चलिए आर्गन के बारे में बताना है, ये कौन सा ग्रुप में यहाँ पर उपस्थित रहेगा, किस समूह। यहाँ पर ऑप्शन दिया गया, पहला ग्रुप है, जीरो ग्रुप है, चौथा ग्रुप है और नॉट, इनमें से कोई नहीं। चलिए ये तो बिल्कुल नहीं, इनमें से कोई नहीं, बिल्कुल नहीं, नॉट वाला बिल्कुल आंसर नहीं होगा। इसका आंसर फिर से बताइए, जिनका जिनका आंसर डी आ रहा है बिल्कुल गलत है, डी आंसर किसी का नहीं रहेगा। आपका आंसर या तो ए होगा या तो बी होगा या तो सी होगा। चलिए बताइए, हाँ आपका जिसका इसका आंसर बी आ रहा है वो सभी लोग सही हो। ध्यान देना, चाहे तो एट है ना, आठवां ग्रुप जो हम लोग बोलते हैं एट ए में है, और नहीं तो उसी आठवां ग्रुप को एक नया नाम देते हैं वो है जीरो ग्रुप। तो आपको ध्यान रखना है कि जीरो ग्रुप इसका आंसर रहेगा, जीरो ग्रुप है ना। पूछा जाए कि कौन सा ग्रुप का है तो यहाँ पर हम लोग कह देंगे बुआ कि जीरो ग्रुप का होता है, जीरो ग्रुप का होता है, है ना, एट ए का होता है या तो जीरो ग्रुप। आपको यहाँ पर जीरो वाला ऑप्शन दिया है, इसका आंसर आर्गन आपका यहाँ जो, जो हो जाएगा आंसर में बउआ बी आंसर हो जाएगा, जीरो ग्रुप का एलिमेंट होता है, सदस्य होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, ये कहा गया कि नोबेल गैस, जो नोबेल गैस है इस नोबेल गैस के बारे में, अक्रिय जो गैस होता है नोबेल गैस के बारे में कहा गया कि क्या होता है। जल्दी से पढ़िए इसका ऑप्शन क्या क्या है। नोबेल गैस क्या होता है, ऑप्शन दिया गया मोनोएटॉमिक है, डायटॉमिक है, ट्राइएटॉमिक है और नन ऑफ दी, जिसमें से कोई नहीं। एक परमाणविक है, द्विपरमाणविक है, त्रिपरमाणविक है और इनमें से कोई नहीं। तो नोबेल गैस के बारे में बताना है, हीलियम है, आर्गन है, क्रिप्टन, जेनन, रेडॉन, ये सब जो होता है तो नोबेल गैस कैसा होता है बुआ, एक परमाणविक है कि द्विपरमाणविक होता है, त्रिपरमाणविक है, चतुर्थ परमाणविक होता है या क्या है, इनमें से कोई नहीं। ऐसा आपको ऑप्शन दिया गया, त्रिपरमाणविक तक, बाद में कहा गया इनमें से कोई नहीं। तो ये बताना है कि नोबेल गैस क्या होगा इसमें, बताइए आप जल्दी से जल्दी से कमेंट करो। और जिसका इसका आंसर बउआ ये आ रहा है सभी लोग सही हो, है ना। नोबेल गैस देखते हो, हीलियम को एच ई टू नहीं लिखते हैं, एच ई टू लिखते हैं तो द्वि, है ना, द्विपरमाणविक हो जाता। जैसे आप ये समझिए, आपको ये समझना, ऑक्सीजन को कैसे लिखते हैं, ओ टू लिखते हैं, तो द्विपरमाणुक है। नाइट्रोजन कैसे लिखते हैं, एन टू, द्विपरमाणुक होता है। लेकिन आप हीलियम को कभी नहीं ऐसा देखे होंगे, हीलियम को देखे होंगे केवल H E, H E two तो होता नहीं है, कभी रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता ही नहीं है। तो आपको ध्यान रखना है कि जितना भी नोबेल गैस होता है वह सब सिंगल सिंगल फॉर्म में रहता है, अकेले अकेले रहता है, एक परमाणु रहता है, वह केवल और केवल एक ही परमाणु रहता है। आपका आंसर इसमें ही आ जाएगा। आपका जो इसमें आंसर होगा वो नोबेल गैस के बारे में। तो जो नोबेल गैस के बारे में हम लोग को हम लोग के पास इन्फॉर्मेशन क्या है, तो नोबेल गैस हम लोग को केवल एक परमाणविक ही होता है, ये आपको ध्यान है। पीछे के वीडियो में इसको भी डिस्कस किए हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये सब है, पीछे के वीडियो में इसके बारे में डिस्कशन किया गया है। नोबेल गैस जो आपका होता है एक परमाणविक होता है। नोबेल गैस का आपका क्या रहेगा, एक परमाणविक, याद रहेगा आपको, नोबेल गैस आपका एक परमाणविक होता है। चलिए हम लोग यहाँ PCM EDUCATIONCENTRE पे हैं और सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को है ना सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी वीडियो अपलोड करेंगे लाइव हम लोग जब रहेंगे तो इसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। चलिए ठीक है, अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं बउआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो क्या है, अम्ल राज का मिश्रण है, बताइए जल्दी से। एक्वारेजिया का जो मिक्सचर होता है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए है। अम्ल राज एक्वारेजिया कई बार आपको पूछा गया है। एक्वारेजिया कौन सा होता है, एक्वारेजिया बताना है। अम्ल राज एक मिश्रण है, किसका मिश्रण होता है अम्ल राज, ये आपको बताना है। यहाँ जो आपको ऑप्शन दिया गया है अम्ल राज के बारे में इन्फॉर्मेशन में, यहाँ देखिए क्या क्या आपको ऑप्शन दिया गया। ऑप्शन पहले पढ़ लीजिए और बताइए कि एक्वारेजिया कौन सा होता है। तीन गो दिया है एच सी एल और एक गो एच है ना, एच एन ओ थ्री दिया है। मतलब ध्यान रखिएगा कि अम्लराज में एच सी एल होता है और एक एच एन ओ थ्री होता है। इसको पहले आप दिमाग में सेट कर लीजिए कि अम्लराज में कौन कौन होगा आपका बउआ, तो एच सी एल होगा और प्लस में एक होता है एच एन ओ थ्री, ये दो कंपाउंड होता है। अब कितना कितना होता है यहाँ पर आपको देख लेना, यहाँ जो ऑप्शन दिया गया उसके अनुसार आप पढ़ लीजिए। पढ़िए जल्दी से क्या क्या दिया है। तीन गो एच सी एल, एक गो एच एन ओ थ्री है, इसके बाद दो गो एच सी एल है, एक गो एच एन ओ थ्री है, एक एच सी एल है यहाँ पर दिया गया है आपको और एक एच एन ओ थ्री है, तीन एच सी एल और तीन एच एन ओ थ्री है। ये बताना है कि अम्ल राज में जो अम्ल राज होता है वो इसमें क्या रहेगा, कौन सा ऑप्शन रहेगा। चलो जल्दी से इसका आंसर कमेंट करो, कौन सा इसका आंसर होना चाहिए। अम्ल राज एक्वारेजिया में मिक्सचर कौन सा रहेगा, जिसका ये आंसर आ रहा है वही लोग केवल ठीक हो। बी सी और डी इसका गलत आंसर है, केवल ए। देखिए इसको याद करने का आपको तरीका समझाते हैं। आपको पहले ये ध्यान रखना है कि अम्ल राज जो होता है एक्वारेजिया उसमें एच सी एल होता है और एच एन ओ थ्री होता है। इसमें कहीं कोई संख्या का प्रयोग नहीं किया, मतलब संख्या एगो है तो एगो इसके पास एगो है तो एगो इसको ट्रांसफॉर्म कर देगा, एगो इसको दे देगा। और एच एन ओ थ्री में यहाँ तीन आया हुआ तो तीन इसको ट्रांसफॉर्म कर देगा, है ना, एच सी एल के पास तीन चलाएगा, ये जो तीन इसका है ये एच सी एल के पास चला जाएगा, मतलब तीन गो एच सी एल और एक गो एच एन ओ थ्री। आपका आंसर कौन सा आ जाएगा, ए। आपका आंसर जो रहेगा ए आ जाएगा, है ना। एच एन ओ थ्री का जो तीन है वो यहाँ पर एच एन ओ थ्री का तीन है, ये तीन जो है यहाँ ट्रांसफर कर जाएगा, यहाँ पर ट्रांसफर आपको कर देना है, याद रहेगा।
है ना, तीन को ट्रांसफर, मतलब इसका आंसर आपका ए हो जाएगा बुआ, ए आपका आंसर रहेगा। क्लियर है? चलिए यहाँ तक सबको क्लियर है बुआ। वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए। जो भी क्वेश्चन है इसमें सारा का सारा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में सारा का सारा पूछा गया क्वेश्चन है और रिपीटेड क्वेश्चन है। चलिए निम्नलिखित में से कौन सा धातु, धातु की बात किया, ध्यान रखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा धातु साधारण ताप पर द्रव्य अवस्था में होता है? Which metal exist in the liquid phase at room temperature. आपको ये बताना है कि कौन लिक्विड फेज में एग्जिस्ट करता है एट रूम टेम्परेचर, कमरे के ताप पर कौन द्रव्य अवस्था में होता है, ये आपको बताना है। लेकिन ये ध्यान रखते हुए कि धातु दिया, धातु की बात नहीं किया बुआ, धातु है ना। तो इसमें देखो धातु में तो आपको ये दो ही को नजर आ रहा है, जिंक और एच जी ही केवल धातु होता है, ब्रोमीन अधातु आपका होता है, जल आपका अधातु होता है। तो धातु में चाहे तो जिंक होगा चाहे एच जी, पारा। तो बताइए कौन सा धातु जो आपका है द्रव्य अवस्था में होता है रूम टेम्परेचर पर, कमरे के ताप पर। चलो जल्दी से आंसर कमेंट करो, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके लिए, जल्दी से आंसर कमेंट कीजिए। बी आंसर, जिसका इसका बी आ रहा है सभी लोग सही हो। अगर धातु की बात करता है तो आपका बी आंसर रहेगा वो एच जी, एच जी अगर धातु कहा गया, एच जी आपका धातु है, ध्यान रखिएगा एच जी आपका धातु होता है। धातु की बात करें तो एच जी एक ऐसा धातु होता है, एच जी देखिए आप जैसे जो थर्मामीटर होता है उसमें लोग क्या करते हैं, पारा का ही प्रयोग करते हैं, पारा ही तो होता है धातु, है ना। तो कौन सा धातु कहा जाता है एच जी हो जाएगा, ठीक है ना। कौन सा धातु कहा जाता है एच जी हो जाएगा, जो कमरे के ताप पर द्रव्य अवस्था में होता है। बात क्लियर हो गया है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन इस बार भी दिया गया, सेम क्वेश्चन है वो देख लो, सेम क्वेश्चन है, कोई अंतर नहीं है, केवल अधातु इस बार बोल दिया। पढ़ लो पहले क्वेश्चन आराम से, पहले आप आराम से क्वेश्चन पढ़िए और क्वेश्चन पढ़ के समझिए कि क्वेश्चन में क्या आपको दिया गया है, क्या पूछना चाह रहा है। निम्नलिखित में से कौन सा अधातु, इस बार आपको अधातु कहा गया है, अधातु, निम्नलिखित में से कौन सा अधातु ऐसा आपको कहा गया है कि कौन सा जो है अधातु कमरे के ताप पर या साधारण ताप पर द्रव्य अवस्था में होता है, है ना। Which non metal exist in liquid phase at liquid state at room temperature, कौन जो है कमरे के ताप पर द्रव्य अवस्था में होता है ये बताना है। अगर धातु रहता तो एच जी इसका आंसर कर देते, धातु रहता तब, लेकिन अधातु कहा है तो अधातु में आपका आंसर ब्रोमीन आ जाएगा बउआ। तो ध्यान रखना, धातु को कहा जाए तो धातु में पारा, लेकिन अधातु में आपका आंसर ब्रोमीन हो जाएगा, है ना। ब्रोमीन एक ऐसा नॉन मेटल होता है, नॉन मेटल एक ऐसा है, अधातु एक ऐसा है जो साधारण ताप पर कमरे के ताप पर 25 डिग्री सेल्सियस पर द्रव्य अवस्था में होता है, लिक्विड फेज में होता है। बात क्लियर हो गया है, यहाँ तक सब लोगों को कंप्लीट है बउआ। चलो तब अगला क्वेश्चन में देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है कि निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में कौन सबसे कम अस्थाई है, है ना, which is less stable. सबसे कम अस्थाई कौन है? एफ टू है, ओ टू है, एच सी एल है, आई सी एल है। चलो ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको समझना पड़ेगा कि इसमें क्या, इसमें थ्योरी कौन सा थ्योरी लगने वाला है। आप पहले कमेंट कीजिए तो इसमें सबसे कम अस्थाई आपको कौन सा नजर आ रहा है। इसमें से जो पूरा दिया गया है F two O two H C L, ये टोटल जो आपका सब्सटेंस यहाँ दिया गया हुआ, इसमें सबसे कम अस्थाई लेस स्टेबल आपको कौन नजर आ रहा है। पहले आप दिमाग लगाइए इसमें, और कौन सा थ्योरी इसमें लगने वाला है ये भी आपको है ना समझना है कि कौन सा थ्योरी इसमें लगेगा, किस थ्योरी से क्वेश्चन बनने वाला है ये भी आपको बतानी है। <clears throat> चलिए लगाइए दिमाग, जिसका ई आंसर बिल्कुल नहीं होगा बुआ, ए बी और सी तो होगा ही नहीं, ये तीनों नहीं। कौन सा हम लोग को बचा? डी। तो डी आपका आंसर क्यों सर डी का है इसमें होगा? देखो डी होने का कारण समझाते हैं आपको। आई सी एल, आई सी एल जो आपका होता है बुआ, ये आई सी एल आपका एक है ना इंटर हैलोजन कंपाउंड होता है, और इंटर हैलोजन कंपाउंड के बारे में पता है कि इसके दोनों परमाणु के दोनों के बीच बनने वाला बंधन काफ़ी अधिक कमज़ोर होता है, है ना, काफ़ी अधिक वीक होता है, वीक बॉन्डिंग यहाँ पर फॉर्मेशन होता है। इस कारण से कमज़ोर बंधन बनने के कारण काफ़ी अधिक अस्थायी हो जाएगा या सबसे कम अस्थायी रहेगा, इसमें इसके पास कोई अस्थायित्व नहीं होता है, है ना। तो आप लिखना चाहते हैं तो लिख लीजिएगा कि यहाँ आई सी एल एक इंटर हैलोजन कंपाउंड होता है। इंटर हैलोजन वो वैसा कंपाउंड जो दो अलग अलग हैलोजन से मिलकर बना होता है, और पहला जो एटम दिया गया इसका आकार बड़ा दूसरा का छोटा होता है, उसको हम लोग बोलते हैं इंटर हैलोजन। तो ध्यान रखना है कि इसका आंसर आपका आई सी एल हो जाएगा, एक इंटर हैलोजन कंपाउंड है, जिसका इसका आंसर डी था, सभी लोग सही हो, डी वाले सभी लोग सही हो। अगला, अगला क्वेश्चन ये और अधिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है बुआ, ये हो सकता है कि आज की क्लास का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपका हो जाए, है ना। तो चलिए पढ़िए जल्दी से, श्रृंखलन गुण कैटिनेशन प्रॉपर्टी की बात क्या है, है ना। Catenation property is maximum in, is यहाँ पर है, यहाँ पर इज होगा, है ना। Catenation property is maximum in, श्रृंखलन गुण सबसे ज़्यादा होता है कहाँ? श्रृंखलन गुण जो है बउआ सबसे अधिक कहाँ पर होता है? फास्फोरस के पास होता है कि कार्बन के पास होता है या सल्फर के पास होता है या जिंक के पास होता है? ये आपको बताना है कि श्रृंखलन गुण सबसे अधिक कहाँ होता है। एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए, श्रृंखलन गुण सबसे अधिक कहाँ होता है ये आपको बतानी है। कौन सा ऐसा है ना एलिमेंट इसमें लिखा गया है, तत्व लिख-, लिखा गया है जिसके पास श्रृंखलन गुण सबसे अधिक होता है। आपके इससे श्रृंखलन गुण होता क्या है, तो सबसे पहले समझिए सेल्फ लिंकेज प्रॉपर्टी, आपस में जुड़ने का प्रॉपर्टी, उसको हम लोग श्रृंखलन गुण कहते हैं। कार्बन कार्बन ऐसे जुड़ता है, आपको पता है कि इस तरह से बहुत सारा जुड़ जाता है कार्बन, कार्बन है तो कार्बन कार्बन जुड़ना, आपस में जुड़ना ही क्या कहलाता है श्रृंखला। फास्फोरस फास्फोरस ऐसे जुड़ता है बउआ, तो यही आपका श्रृंखलन गुण होता है, आपस में जुड़ने की प्रॉपर्टी जो होता है ना, आपस में सेल्फ लिंकेज प्रॉपर्टी, स्वयं में जुड़ने की प्रॉपर्टी, स्वयं में बंधने की प्रॉपर्टी को हम लोग श्रृंखलन गुण कहते हैं। अपने में जुड़ने की प्रॉपर्टी को श्रृंखलन गुण कहते हैं, कैटेनेशन प्रॉपर्टी कहते हैं। तो पूरे पीरियोडिक टेबल में जो कार्बन होता है वो इस कार्बन का श्रृंखलन गुण सबसे अधिक होता है। इस कारण से लाखों अरबों कंपाउंड का निर्माण कर देता है आपस में जुड़ जुड़ के। बहुत सारे देखते तो इस कारण से हम लोग को एक ऑर्गेनिक Chemistry पढ़ने के लिए मिलता है, जिसमें पूरी तरह से कार्बन के बारे में आपको समझावल जाता है, है ना। <clears throat> ऑर्गेनिक पढ़ा, कार्बन पुराण जरा कहते हैं, तो वही आपको ऑर्गेनिक Chemistry में मिलता है पढ़ने के लिए। तो ध्यान रखिएगा, श्रृंखलन गुण सबसे अधिक किसके पास होता है? कार्बन। इसको दिमाग में सेट कर लीजिए, कार्बन के पास श्रृंखलन गुण सबसे अधिक होता है, ध्यान रखिएगा इसको। Carbon having maximum catenation property. चलिए यहाँ पर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं बउआ, और आगे यहाँ देखो कुछ आ गया है, इसको तो एकदम ध्यान ही रखना है। आपका ये चैनल अपना चैनल है PCM EDUCATIONCENTRE, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए और दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए, ठीक है। और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जब हम लोग लाइव रहेंगे या वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। चलो बउआ अगला क्वेश्चन क्यों चल रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्यों चलो। पी ऑर्बिटल का आकार होता है, चलो यहाँ पर आपको बताना है कि पी जो ऑर्बिटल है बउआ, इस पी ऑर्बिटल का आकार कैसा होता है। शेप ऑफ पी ऑर्बिटल आपको बताना है, shape of P orbital, P orbital का आकार आपको बताना है कैसा रहेगा। दिया गया है गोलीय है, डम्बेल है, डबल डम्बेल है, इसमें से कोई नहीं। पी ऑर्बिटल का जल्दी से आप आकार बता सकते हो, नॉर्मल सा क्वेश्चन है, पूछता भी है, हालाँकि आपको डी का आकार पूछता है, पी काफ़ी कम बार दिया है, लेकिन ये नहीं कि पी नहीं पूछता, पूछता भी है। तो आपको बताना है कि पी ऑर्बिटल का आकार कैसा होता है। चलो जल्दी से बताओ पी ऑर्बिटल का आकार कैसा होता है। P orbital, shape of P orbital बताना है, shape of P orbital, geometry of P orbital या स्ट्रक्चर ऑफ पी ऑर्बिटल। चलो जल्दी से बताओ। हाँ डम्बेल, जिसका इसका बी आ रहा है, सभी लोग सही हो, बिल्कुल बी ही इसका आंसर रहेगा। चलो देखो एस ऑर्बिटल जो होता है बउआ उसका आकार गोलाकार, एस वाला का आकार गोलाकार, पी वाला का आकार डम्बेल और डी वाला का डबल डम्बेल। आपको डी तो एकदम ध्यान ही रखना है, डी ऑर्बिटल का आकार डबल डम्बेल होता है, एकदम ध्यान रखो इसको। तो सब ऑर्बिटल जितना भी प्रकार का ऑर्बिटल होता है सबको ध्यान रखो। एस का आकार कैसा पूछेगा, ये एस का आकार था गोलीय, पी का था डम्बेल, डी का डबल डम्बेल। कहोगे सर एफ का, तो एफ का आकार जो होता है वो जटिल होता है, ध्यान रखना। एफ का आकार जो होता है आपका जटिल होता है, कॉम्प्लिकेटेड होता है। तो एस का आकार जल्दी से बोलो गोलीय, पी का तो डम्बेल, डी का डबल डम्बेल, और एफ ऑर्बिटल जो होता है वो इस एफ ऑर्बिटल का आकार आपका जटिल होता है, कॉम्प्लिकेटेड होता है। यहाँ पूछा था पी का आकार, था पी का आकार आपका डम्बेल जैसा हो जाएगा, बी आपका आंसर इसमें आ जाएगा। आंसर आपका कौन सा रहेगा बुआ, तो बी। क्लियर है। चलो अगला क्वेश्चन को चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को चलो।
यहाँ दिया गया है बउआ, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आपको समझ लेना है। निम्नलिखित में से किस ग्रुप के तत्वों को क्षारीय धातु कहा जाता है, है ना। Alkali metal belongs to which group of periodic table. कहा गया कि अल्कली मेटल कहाँ पर रहता है, किस ग्रुप में रहता है, ये आपको बताना है। क्षारीय धातु इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्षारीय धातु समझिए, क्षारीय धातु, क्षारीय धातु हम लोग किसको कहते हैं, किस ग्रुप को हम लोग क्षारीय धातु बोलते हैं, ये आपको बताना है। क्षारीय धातु किसको हम लोग बोलेंगे, है ना, क्षारीय धातु किसको कहा जाएगा, ये आपको बतानी है। चलिए कमेंट कीजिए, नॉर्मल सा क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पीछे के वीडियो में भी इसको, इसके बारे में डिस्कशन किए हैं, पीछे के वीडियो में भी ये सेम क्वेश्चन आपको मिला होगा। तो जल्दी से आप बताइए कि क्षारीय धातु जो होता है बउआ किसको हम लोग कहते हैं, है ना। फर्स्ट ए को कहते हैं, सेकेंड ए को कहते हैं, थर्ड ए को कहते हैं, फोर्थ ए को कहते हैं। क्षारीय धातु किसको कहेंगे? चलो बिल्कुल जिसका आंसर ये आ रहा है सभी लोग सही हो। फर्स्ट ए को बउआ, वो वन ए को क्षारीय धातु है ना, हलीना कब्र से फरार, आप लोग सुने होंगे ट्रिक, तो वही जो हलीना कब्र से फरार जो है वही आपका क्षारीय धातु होता है। हलीना कब्र से फरार है ना, हलीना कब्र से फरार जो है बउआ वही आपके, आपके लिए क्षारीय धातु होता है, ध्यान रखना है। क्लियर है? चलिए वन ए को हम लोग क्षारीय धातु कहते हैं। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं बउआ, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलो। और नेक्स्ट क्वेश्चन में आप समझिए यहाँ पर क्या दिया गया है। कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन हैलोजन तत्व है, है ना। यहाँ ये कहा गया कि एकरा में से कौन हैलोजन है बउआ, which is a halogen element, कौन आपका हैलोजन इसमें होगा बताना है। हाइड्रोजन है एच, हीलियम है एच ई, ऑक्सीजन है और यहाँ ब्रोमीन है। कौन आपका रहेगा बउआ हैलोजन, है ना। इसमें हैलोजन कौन सा है जल्दी से बताना, बड़ी बेसिक क्वेश्चन है, इस समय कोई दिक्कत आपको होनी नहीं चाहिए। हैलोजन कौन सा है बताना है। चलो हैलोजन कौन सा है आपको बताना है कि इसमें हैलोजन कौन सा रहेगा। चलिए जल्दी से जल्दी से जल्दी से कमेंट करो, हैलोजन, हैलोजन बउआ। चलो हाँ बिल्कुल, जिसका इसका डी आंसर आ रहा है सभी लोग सही हो। ब्रोमीन, देखिए इसमें होता है फिर कल बाहर आई आंटी, तो ये पूरा हैलोजन ग्रुप है, लेकिन फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयो-, आयोडीन को हम लोग हैलोजन तत्व कहते हैं। तो हैलोजन में आपको फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन रहेगा, लेकिन हैलोजन ग्रुप कहा जाए ना तो उसमें एस्टेटिनमो को आपको जोड़ना पड़ेगा। तो अगर फ्लोरीन मिलता है, क्लोरीन मिलता है, ब्रोमीन मिलता है या आयोडीन मिलता है तो सबको हम लोग हैलोजन कहते हैं। तो इसमें खाली ब्रोमीन में तो आपको मिल रहा है बुआ, यहाँ खाली ब्रोमीन में नहीं मिल रहा है, इसमें ना हाइड्रोजन होगा, ना हीलियम होगा, ना ऑक्सीजन होगा, ऐसा तो कोई है नहीं, इसमें कोई नहीं आपको मिल रहा। इसमें कौन सा मिल रहा है, ब्रोमीन आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलो अगला क्वेश्चन को चलते हैं। ए ए ए ए तो आपके लिए और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, देख लो, पढ़ो पहले क्या लिखा गया। निम्नलिखित में से हरा थोथा कौन है, है ना, विच इज ग्रीन विट्रियोल. आपको बताना है कि इसमें से ग्रीन विट्रियोल कौन होता है, है ना, ग्रीन विट्रियोल। चलो जल्दी से इस पर कमेंट कर सकते हो, ग्रीन विट्रियोल कौन है बुआ, ग्रीन विट्रियोल के बारे में बताना है, हरा थोथा। चलिए हरा थोथा कौन है आपका, जल्दी से बताइए इसमें हरा थोथा कौन होता है। ग्रीन विट्रियोल कौन सा रहेगा, ग्रीन विट्रियोल कौन सा होने वाला है आपको बताना है, कौन होगा आपका ग्रीन विट्रियोल, है ना। निम्न में हरा थोथा कौन होता है बताना है, ग्रीन विट्रियोल कौन सा रहेगा। चलिए आंसर जिसका बी आ रहा है वो सभी लोग सही हो, बिल्कुल। F E S O four seven H two, एकदम ध्यान रखो। देखो पहले जो आपको समझा रहे हैं, ये जो होता है बउआ C U S O four और फाइव एच टू, एकदम ध्यान रखो जिसे लिखा गया उस तरह से, C U S O four five H two O, ये जो होता है इसको कहते हैं नीला थोथा। क्या बोलेंगे बउआ, नीला थोथा, नीला होता है, नीला थोथा कहेंगे। ये आयरन वाला होगा वह हरियर, हरा थोथा, ठीक है। और ये होता है सफ़ेद या उजला थोथा एरा कहते हैं, उजला, ध्यान रहेगा। चलो तो पूछल जाए कि बताओ, इधर नीला ऐसे रहेगा तो यहाँ बताओ, सबसे पहले कहा जाए कि सी एस ओ फोर, एकदम कॉपी में इसको लिख लेना, सी एस ओ फोर क्या रहेगा बुआ, तो ये कहें कि सर नीला थोथा रहने वाला है ये। आ, ये आयरन वाला क्या रहेगा, तो है ना F E S O four seven H two, एकदम जो यहाँ पर five H two O, five H two ध्यान रखो, सेवन है सेवन एच टू ओ ध्यान रखो, तो F E S O four seven H two हरा थोथा होता है। और आपको Z N S O four और सेवन एच टू ओ को उजला थोथा कहते हैं। आपको पूछा कि हरियर का कौन रहेगा, हरा थोथा, तो कौन सा आपका आंसर आ जाएगा, बी इसमें आंसर हो जाएगा, F E S O four seven H two O. Answer बोलो बउआ बी, आंसर बी रहेगा। चलिए अगला क्वेश्चन को चलते हैं। एंजाइम क्या है, ये तो एकदम इंपॉर्टेंट है, बायोमोलिक्यूल्स का एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बउआ। एंजाइम क्या, what is an enzyme, carbohydrate, lipid, protein, इनमें से कोई नहीं। जल्दी जल्दी बताइए इसमें एंजाइम क्या होता है, what is an enzyme. Carbohydrate होता है, लिपिड, लिपिड होता है, प्रोटीन होता है और इनमें से कोई नहीं। एंजाइम क्या रहेगा, एंजाइम क्या होता है, एंजाइम के बारे में बताना है कि what is an enzyme. Carbohydrate है, लिपिड है, प्रोटीन है, इनमें से कोई नहीं है, है ना। कार्बोहाइड्रेट, लिपिड, प्रोटीन और इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइए एंजाइम क्या है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है बउआ। एंजाइम क्या होता है जल्दी से इसके बारे में बताओ, एंजाइम के बारे में बताओ, एंजाइम क्या है। कार्बोहाइड्रेट, लिपिड, प्रोटीन और इनमें से कोई नहीं। चलिए जिसका जिसका भी जिसका जिसका भी आंसर बउआ आपको जो प्रोटीन आ रहा है सभी लोग सही हो। अधिकतम मैक्सिमम एंजाइम प्रोटीन होता है, ध्यान रखिएगा। मैक्सिमम एंजाइम जो होता है आपका प्रोटीन ही होता है, मैक्सिमम एंजाइम आपका प्रोटीन होता है, ध्यान रखना है। मैक्सिमम एंजाइम होता है क्या, तो प्रोटीन। आपका आंसर प्रोटीन आ जाएगा। अगला क्वेश्चन, सबसे प्रबल अम्ल कौन सा है? चलो जल्दी से बताओ, ये तो बताया गया क्वेश्चन है बदमाश, इसको तो बताना ही पड़ेगा आपको। सबसे प्रबल, the strongest acid is, the strongest acid आपको बताना है, सबसे प्रबल ऑक्सीकारक, सबसे प्रबल है ना, सबसे प्रबल ऑक्सीकारक कौन है ये बताना है, स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड इज. चलो चलो हाँ बिल्कुल, जिसका आंसर ये है सभी लोग सही हो, ये आंसर बनाया है ना, H C L O four, H C L O four ये आपका रहेगा, H C L O four बुआ, H C L O four बिल्कुल। मोर ऑक्सीजन मोर एसिडिक है ना, जितने ज़्यादा ऑक्सीजन उतना ही ज़्यादा अम्लीय।
जितने ज़्यादा ऑक्सीजन, इसमें चार ऑक्सीजन है, इसमें तीन ऑक्सीजन है, इसमें दो है, इसमें एक है, तो जितने ज़्यादा आपका ऑक्सीजन रहेगा उतना ही ज़्यादा आपका अम्लीय होता है, ये आपको ध्यान रखना है। जितना ज़्यादा ऑक्सीजन उतना ही ज़्यादा अम्लीय है। तो H C L O four आपका आंसर हो जाएगा, H C L O four सबसे अच्छा आपका अम्ल हो जाएगा, ठीक है ना। H C L O four more oxygen more acidic, more oxygen more acidic होता है बुआ। अगला में अनुचुंबकत्व प्रदर्शित करने वाला पदार्थ, the substance which exhibit paramagnetism, कौन पारामैग्नेटिक है बताना। एच टू ओ है, ओ टू है, एन ए सी एल है, सी सिक्स एच सिक्स है। चलो जल्दी से बताओ कौन पारामैग्नेटिक है, which is paramagnetic. अनुचुंबकत्व प्रदर्शित करने वाला पदार्थ कौन सा है बुआ? अनुचुंबकत्व, अनुचुंबकत्व बुआ पारा है ना मैग्नेटिज्म, पारामैग्नेटिज्म कौन दर्शाएगा? एच टू ओ है, ओ टू है, एन ए सी एल है, सी सिक्स एच सिक्स है। बिल्कुल ठीक है बुआ, बिल्कुल जिसका इसका ओ टू आ रहा है सभी लोग सही हो, है ना। आपको एक एक्सेप्शन बताए थे O two B two N two two minus, एक बताए थे एन ओ माइनस, इस सबके सब आपका पारामैग्नेटिक होता है। ध्यान दो, जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है देख लो, O two B two N two two minus है ना, N two N two two minus अब हुआ, यहाँ टू माइनस है, है ना, O two B two N two two minus और N O minus, N two minus two पर लिखे हैं, फिर एन ओ माइनस लिखे हैं, सबके सब आपका पारामैग्नेटिक। एकदम इसको याद कर जाओ, रट जाओ। O two B two N two two minus N O में पूछेगा ही पूछेगा, क्वेश्चन पूछता ही है। इसमें से कौन सा मिल रहा है आपको? ओ टू मिल रहा, तो आंसर जो अनुचुंबकत्व हो जाएगा, पारामैग्नेटिज्म जो हो जाएगा वो ओ टू हो जाएगा। आपका आंसर बी, आपका कौन सा आंसर होगा? बी आंसर हो जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन देखो, निम्नलिखित सॉरी यहाँ दिया गया क्वेश्चन कि कौन सा अक्रिय गैस प्रकृति में सबसे अधिक पाया जाता है, है ना। कौन सा अक्रिय gas, the inert gas which is most abundance, है ना, मोस्ट एबंडेंस सबसे अधिक नेचर में कौन होता है, प्रकृति में सबसे कौन है? हीलियम है कि नियोन है कि आर्गन है कि क्रिप्टन है? ये बताना है कि सबसे कौन सा अक्रिय गैस प्रकृति में सबसे अधिक पाया जाता है। सबसे अधिक प्रकृति में पाया जाने वाला कौन सा पदार्थ है? इनर्ट गैस कौन है जो सबसे अधिक प्रकृति में होता है? The inert gas which is more most abundance, सबसे अधिक कौन है? चलिए जल्दी से बताइए कौन सा रहेगा बुआ, हीलियम, नियोन, आर्गन, क्रिप्टन। बिल्कुल सी जिसका आंसर है सभी लोग सही, सी आर्गन बुआ, आर्गन सबसे अधिक अक्रिय गैसों में आर्गन प्रकृति में सबसे अधिक। आप लोगों को पता भी होगा कि आर्गन का प्रयोग हम लोग बल्ब में भी करते हैं, आर्गन का प्रयोग जो है हम लोग बल्ब में भी करते हैं क्योंकि यह प्रकृति में सबसे अधिक होता है और कोई रासायनिक अभिक्रिया में भाग, ये है ना, रासायनिक अभिक्रिया में भाग भी नहीं लेता है। तो आर्गन आपका हो जाएगा जो अक्रिय गैसों में सबसे अधिक प्रकृति में पाया जाता है। तो चलो अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ, यहाँ दिया गया है कि निम्नलिखित में कौन सा गैस एक परमाणविक होता है? Which of the following gases molecule is monoatomic. कौन मोनोएटॉमिक आपका है, है ना, एक परमाणविक कौन रहेगा ये आपको बताना है। एक परमाणिक मतलब अकेले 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 इसमें कौन रहेगा? ऑक्सीजन है, हीलियम है, नाइट्रोजन है, क्लोरीन है। इसमें से बताना है ऑक्सीजन है, हीलियम है, नाइट्रोजन है, क्लोरीन है, कौन अकेले रहने वाला है? मोनोएटॉमिक कौन होता है, एक परमाणु कौन होता है? जल्दी से बताइए, पीछे भी इसका थ्योरी आया था, है ना। इसमें कौन सा गैस है जो एक परमाणविक होता है, कौन सा गैस है जो एक परमाणविक होता है, मोनोएटॉमिक होता है, ये आपको बतानी है। ऑक्सीजन है, हीलियम है, नाइट्रोजन है, क्लोरीन है, कौन सा गैस एक परमाणविक होता है? बिल्कुल, जिसका आंसर बी आ रहा है सभी लोग सही हो, बी वाले आपका आंसर बी हो जाएगा हीलियम। हीलियम जो है बउआ, हीलियम जो होता है आपका, हीलियम आपका जो होता है मोनोएटॉमिक होता है, अकेले अकेले रहता है। जितना भी अक्रिय गैस है सबका सब अक्रिय गैस जितना भी होता है बउआ, सबका सब मोनोएटॉमिक होता है, एक परमाणविक होता है, ठीक है। चलो अगला, और ये भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, पी सी एल फाइव के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दिया गया है कि पी सी एल फाइव क्या है। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, मतलब ऑक्सीकारक होता है, अवकारक रिड्यूसिंग एजेंट होता है, both oxidising and, and reducing agent, ऑक्सीकारक और अवकारक दोनों होता है, इनमें से कोई नहीं। पी सी एल फाइव के बारे में बताना है कि क्या होता है, ऑक्सीकारक है, अवकारक है, ऑक्सीकारक और अवकारक दोनों होता है, इनमें से कोई नहीं। ये है पी सी एल फाइव का के बारे में इंफॉर्मेशन। चलिए जल्दी से कमेंट कीजिए पी सी एल फाइव के बारे में क्या रहेगा इसका आंसर। जिसका आंसर ये आ रहा है सभी लोग सही हो, ये आंसर वाले सभी लोग सही हो, एकदम ध्यान रखिएगा। पी सी एल फाइव आपका एक बेहतर ऑक्सीकारक होता है, बेहतर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। पी सी एल फाइव ये पूछा गया क्वेश्चन है बोर्ड एग्जाम में, P C L five C L five लिखा गया है, सी फाइव लिखा गया है, वास्तव में यहाँ पर सी फाइव नहीं है बुआ, वहाँ पर लिखना है आपको पी सी एल फाइव, है ना, पी सी एल फाइव उसको लिख लेना है, पी सी एल फाइव लिखना है ऐसे। तो पी सी एल फाइव जो होता है आपका एक बेहतर ऑक्सीकारक होता है, आपका आंसर ही आ जाएगा, बेहतर एक ऑक्सीकारक होता है बुआ, एक अच्छा सा ऑक्सीकारक होता है, ये आंसर आपका। चलिए यहाँ कुछ आया है, देखो PCM EDUCATIONCENTRE, लाइक कीजिए चैनल को, वीडियो लाइक कर देना, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, दोस्तों के साथ इसको शेयर करना। चलो अगला क्वेश्चन को चलते हैं, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के बारे में है। देखो तो क्या लिखा गया है कि नाइट्रोजन ऑक्सीजन है, बताइए नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन आर क्या रहेगा नाइट्रोजन ऑक्सीजन, जल्दी से बताना है आपको। धातु होगा, धातु होगा, उपधातु होगा, इनमें से कोई नहीं। मेटल है, नॉन मेटल है, मेटलॉइड है और इनमें से कोई नहीं। जल्दी बताइए आपका नाइट्रोजन और ऑक्सीजन क्या रहेगा वो, धातु होगा, अधातु होगा, उपधातु होगा और इनमें से कोई नहीं, नन। चलो चलो जल्दी से इस पर कमेंट करो क्या रहेगा इसका आंसर। नाइट्रोजन और ऑक्सीजन क्या रहेगा, है ना, धातु है, अधातु है, उपधातु है, इनमें से कोई नहीं। धातु, अधातु, उपधातु, इनमें से कोई, जल्दी से बताइए क्या है नाइट्रोजन।
नाइट्रोजन और ऑक्सीजन दोनों बिल्कुल धातु तो होगा ही नहीं, गैसीय अवस्था में होता है, आपका अधातु हो जाएगा। और नाइट्रोजन और ऑक्सीजन धातु सब है ना, कौन सा ठोस अवस्था में होता है, लेकिन ये सबके सब तो गैसीय अवस्था में है, तो आपका बी आंसर हो जाएगा, अधातु रहेगा, बी आपका आंसर हो जाएगा, बी ही बिल्कुल आपका आंसर सही है, बी सही है। चलो नाइट्रिक अम्ल का सूत्र बताना है, जल्दी से बताओ नाइट्रिक अम्ल का सूत्र, फार्मूला ऑफ नाइट्रिक एसिड ना, एच एन ओ थ्री है, H two N two O two है, एच एन ओ टू है, एच एन ओ फोर होता है, क्या है? नाइट्रिक अम्ल का सूत्र बताना है बउआ, नाइट्रिक अम्ल का सूत्र क्या रहेगा, ऑप्शन दिया गया है, नाइट्रिक अम्ल का केमिकल फार्मूला बताना है और यहाँ दिया गया है आपके लिए ऑप्शन, है ना। जल्दी से बताइए नाइट्रिक अम्ल का सूत्र क्या है। बिल्कुल ये जिसका है सभी लोग सही हो, एच एन ओ थ्री, आप सौ बार इसको रिपीट कर लो, बोलते रहो सौ बार, है ना, सौ बार बोलते रहो H N O three, H N O three, H N O three करके, और यही आपका नाइट्रिक अम्ल हो जाएगा, ठीक है। चलो याद इसको एकदम कर जाना है वो नाइट्रिक अम्ल। हीलियम का संकेत पूछे, देखिए बेसिक क्वेश्चन में हीलियम का संकेत पूछ दिल है, हीलियम क्या होता है, कौन सा संकेत कौन है इसमें हीलियम, एच ई है, एच आई है, एच एम है, ऑल, कौन सा हीलियम होता है, सिंबल ऑफ हीलियम। चलो जल्दी बताओ हीलियम का सूत्र, संकेत है, सिंबल है, बिल्कुल एच ई ही रहेगा, बिल्कुल ठीक है, एच ई। अगला क्वेश्चन क्यों चलते हैं बुआ, सी एच फोर में सिग्मा बंधनों की संख्या बताना है, number of sigma bonds, bond in C H four, C H four में कितना सिग्मा बॉन्ड होता है आपको बताना है। चलो सी एच फोर का स्ट्रक्चर ऐसे हम बना देते हैं, ऐसे रहेगा, हालांकि उल्टा छाता जैसा टेट्राहेड्रल आप लोग पढ़े होंगे वैसा होता है, लेकिन नॉर्मली जिस तरह से हम लोग पढ़े हैं ना उस तरह से सी एच फोर का यहाँ पर आपको हम स्ट्रक्चर बना देते हैं। आपको बताना है कि कितना इसमें सिग्मा बॉन्ड रहेगा। एक हाइड्रोजन इधर है, एक हाइड्रोजन इधर है, एगो नीचे रहेगा, एगो ऊपरे रहेगा बुआ। चलो बताओ जल्दी से, एक ऊपर है ये, चलिए बताइए इसमें कितना सिग्मा था, एक सिग्मा यहाँ है, एक सिग्मा यहाँ है, एक सिग्मा यहाँ है, एगो यहाँ है, तो टोटल मिला के है ना चार गो ही तो है, तो आपका आंसर चार हो जाएगा, ये आंसर आपका रहेगा, है ना। पूछा जाए कि एच एन ओ थ्री में कितना sigma, sorry C H four में कितना सिग्मा है, तो चार सिग्मा हो जाएगा, आपका आंसर कितना आ जाएगा, चार गो, चार बॉन्ड है, चार सिग्मा आपका रहेगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं बाबा, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलो। H two S O four है एक, आपको ये बताना है कि H two S O four क्या होता है, ये एक अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए तो H two S O four क्या होता है, H two S O four आपका क्या है जो बताना है। द्विभास्मिक होता है, डाइबेसिक है, मोनो है ना, मतलब डाइबेसिक एसिड होता है। इसके बाद कहा गया है मोनोबेसिक एसिड होता है, यहाँ देखो है ना, डाइबेसिक है, मोनोबेसिक है, मोनो एसिडिक बेस होता है और डाई एसिडिक बेस होता है, क्या है। तो सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है बुआ कि ये जो आपका H two S O four है, जब इसको जल में डालोगे तो दो गो एच प्लस देता है, है ना, दो गो है ना इसमें हाइड्रोजन, तो दो गो एच प्लस देता है।
ठीक है ना। तो आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो आपका होता है डाई बेसिक एसिड हो जाए, चूँकि एसिड होता है, आपको पता है कि H two S O four acid, acid है, तो डाई बेसिक हुआ द्विभास्मिक अम्ल होता है, अम्ल है ना, द्विभास्मिक अम्ल। अब द्विअम्लीय भस्म नहीं होता, बेस नहीं होता है आपका, ये अम्ल होता है। तो आपका आंसर इसमें ए आ जाएगा। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, H two S O four को जब जल में डालेंगे तो दो गो एच प्लस देगा, डाई बेसिक आपका एसिड हो जाएगा, द्विभास्मिक अम्ल, एकदम इसको ध्यान रखो, द्विभास्मिक अम्ल रहेगा, ठीक है। आगे ओलियम, ओलियम है, ओलियम आपको पता होगा कि H two S two O seven, इसको हम लोग ओलियम कहते हैं। ये आपको ओलियम, इसको भी ध्यान रखो, अगला वीडियो में आपको पूछेंगे कि ओलियम का सूत्र क्या होता है, तो आपको बताना है कि H two S two O seven होता है। ओलियम का सूत्र क्या रहेगा बुआ, H two S two O seven है। हम लोग को पढ़ना भी है, संपर्क विधि द्वारा ओलियम का निर्माण हम लोग को पढ़ना भी है, और पढ़े भी होंगे आप लोग, ऑक्सीजन फैमिली में मिला है। तो ओलियम में H two S O four के साथ और कौन सा अवयव होता है, आपको ये बताना है कि ओलियम में H two S O four के साथ और कौन सा अवयव होता है। देखो एच टू एस, हाँ जिसका इसका बुआ एस ओ थ्री आ रहा सभी लोग सही हो। H two S O four और एस ओ थ्री जब दोनों मिलता है तब वही ओलियम बनेगा बुआ। देखो कैसे, हाइड्रोजन के गो है बुआ, दो गो, तो दो गो लिखिए, इधर तो कहीं हाइड्रोजन है नहीं, सल्फर एक यहाँ एक यहाँ, तो दो गो, तो एच टू एस टू हो गया, चार गो यहाँ तीन गो यहाँ ऑक्सीजन, तो चार तीन सात ओ सेवन आ तो रहा है। तो H two S O four के अलावा इसमें एस ओ थ्री आपका कंपाउंड रहेगा, बी आंसर आपका हो जाएगा। आंसर कौन रहेगा, बी। पूछा जाए कि ओलियम में H two S O four के साथ और कौन अवयव उपस्थित होता है, तो आपका एस ओ थ्री आंसर होना चाहिए, एस ओ थ्री आपका आंसर रहेगा। बात क्लियर है, इसमें क्लियर हो गया है बउआ, है ना। तो अगला क्वेश्चन है, उजला और पीला phosphorus, white and yellow phosphorus are क्या होता है? उजला और पीला फास्फोरस क्या होता है बताना है। एलोट्रोप अपरूप होता है, समस्थानिक होता है, समभारिक होता है, समनेट्रॉनिक होता है, क्या रहेगा? उजला पीला फास्फोरस क्या होता है बताना है बउआ, उजला पीला फास्फोरस क्या रहता है। और इसका आंसर आपका बिल्कुल जिसका ये है सभी लोग सही हो, ये वाले है ना, अपरूप होता है, ध्यान रखिएगा। एलोट्रोप क्या होता है बउआ? एलोट्रोप, उजला और पीला फास्फोरस एलोट्रोप होता है, अपरूप होता है। अपरूप मतलब एक ही पदार्थ प्रकृति में कई रूप में पावल जाता है, नहीं एक ही व्यक्ति या कभी पंडित बन रहेगा, कभी कुछ रहेगा, कभी कुछ बन जाएगा, कभी किसान हो जाएगा, सबके सब क्या है, अपरूप है। तो अपरूप मतलब क्या हुआ? तो अपरूप मतलब एक ही पदार्थ का अलग अलग रूपों में पाया जाना। तो यहाँ उजला और पीला फास्फोरस जो है वो वास्तव में फास्फोरस ही है, अपरूप होता है। तो आपका आंसर इसमें ये आ जाएगा, अपरूप हो जाएगा। बात क्लियर है, अपरूप आपका आंसर हो जाएगा इसमें, एलोट्रॉप। नेक्स्ट क्वेश्चन क्यों चल रहे हैं बउआ, और यहाँ पर दिया गया PCM EDUCATIONCENTRE, like share and subscribe करो चैनल को, वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन को चलते हैं, और अगला क्वेश्चन में आपका हो गया है एंड, खत्म हो गया है। तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है बउआ, टोटल है ना, हम लोग I think छठा पार्ट पढ़े हैं, पांच को पहले अपलोड कर दिए हैं। यदि आप नहीं देखे हो तो उसका लिंक आपको हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, और पूरी तरह से उसको आप कंप्लीट करो, ठीक है, एकदम आराम से उसको कंप्लीट कीजिए। 2023 का मिशन हम लोग को है, तो 2023 में हम लोग है ना इस तरह के क्वेश्चन ही पूछेगा आपको एग्जाम में, कोई भारी भारी ज़्यादा क्वेश्चन नहीं रहता है, नॉर्मल क्वेश्चन है, नब्बे परसेंट क्वेश्चन आपका आसान रहता है, है ना।
तो ठीक है, रहने देते हैं और अगला वीडियो के लिए थोड़ा सा इंतजार कीजिए।